COMEDK की चॉइस फिलिंग बच्चों शुरू होने वाली है। बच्चे परेशान हैं कि कॉलेजेस के अंदर कितनी रैंक तक एडमिशन मिलते हैं, साथ ही साथ वहाँ की Placements कैसी जाती है, Fees कैसी जाती है। बच्चों एक हम लोग न्यू सीरीज चला रहे हैं COMEDK की, जिसमें कि हम हर कॉलेज के बारे में डिस्कस करेंगे। तो हमारा नंबर वन कॉलेज है that is RV college of engineering. पहले हम इस वीडियो में उसका डिस्कशन करने वाले हैं, जिसमें हम जानेंगे सबसे पहले इसकी Placements के बारे में डिस्कशन करेंगे। इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे अबाउट इट्स कट ऑफ। मैं आपको तीन ब्रांचेस के बारे में डिस्कस करूंगा, यहाँ की टॉप ब्रांच, इसकी जो सबसे लास्ट ब्रांच एंट्री करने के लिए, और एक बीच की ब्रांच मिडिल ब्रांच के बारे में बात करेंगे, यानी कि सीएसई कट ऑफ सब भी आपको पता चल रही होगी। तो ये सब डिस्कस करेंगे। लास्ट में कितना खर्चा बैठेगा, कॉलेज में जाएंगे कितनी Fees लगेगी, इसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इतनी सारी चीज बच्चों हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखना जिससे कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाए। वीडियो को स्टार्ट करता हूं, बट मैं कहूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इसी तरीके की पूरी सीरीज यानी कि हर कॉलेज आपके लिए COMEDK के जो सही कॉलेजेस है उसकी वीडियो आते रहेगी। तो इसलिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अब हम बढ़ते हैं आगे। RVC कॉलेज इसे शॉर्ट में कहते हैं, बाकी इसका पूरा नाम आरवी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग है। बाकी कॉलेज का कोड भी आप लोग देख सकते हो E zero nine five, जो कि बेंगलुरु में पड़ेगा। कैंपस काफी शानदार है, काफी बढ़िया इंफ्रास्ट्रक्चर बना रखा है। बाकी कुछ चीजें जो हैं वो उतनी सही नहीं है, जो कि आपको मेंटेनेंस की जरूरत दिखेगी वहां जाओगे तो। तो अब आ जाते हैं बच्चों, हम लोग सबसे पहले प्लेसमेंट का ही डिस्कशन करते हैं, क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट है। किसी भी कॉलेज में जा रहे हैं, भले ये सबसे बेस्ट कॉलेज है, ठीक है। हाईएस्ट पैकेज की बात करें तो 53.18 एलपीए का गया है, जो कि काफी बढ़िया है। हाईएस्ट पैकेज से बेसिकली होता क्या है कि आपको एक अपॉर्चुनिटी पता चलता है कि कॉलेज में कितनी ज्यादा अपॉर्चुनिटी है, कितनी हाईएस्ट पैकेज मिल भी सकती है। भले ही वो मिलती है एक दो बच्चों को ही है, ज्यादा बच्चों को मिलती नहीं, बट हाँ आपको हाईएस्ट पैकेज से पता तो चल जाता है, क्योंकि काफी सारे कॉलेज में होता है 15-20 लाख का ही हाईएस्ट पैकेज है, तो फिर बच्चों को ये भी दिक्कत आती है। तो यहाँ का जो है हाईएस्ट पैकेज बढ़िया है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट हाँ हाईएस्ट पैकेज से ही इन्फ्लुएंस भी बच्चों को नहीं हो जाना चाहिए, क्योंकि काफी सारे बच्चे देख लेते हैं हाईएस्ट इतना मिलेगा तो मुझे तो मिल ही जाएगा। नहीं बच्चे, आपको उतना नहीं मिलेगा, आपको मिलेगा ज्यादातर बच्चों को एवरेज पैकेज। एवरेज पैकेज आपको ज्यादा अच्छे से देखना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे जो एवरेज प्लेसमेंट जाती है लगभग 9.38 एलपीए का, जो कि काफी बढ़िया प्लेसमेंट है, ठीक है। जितनी Fees लगा रहे हो लगभग उतनी की भी प्लेसमेंट मिल जाएगी, तो रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट आपका बढ़िया रह जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं रहेगी। देखो बच्चों, अभी तो हमने Placements की बात करी, बाकी अभी मैं cut off and fees structure के बारे में भी आपको बताऊंगा, बट उससे पहले बहुत इंपॉर्टेंट बात क्या आ जाती है। अभी आपकी चॉइस फिलिंग होगी। चॉइस फिलिंग में आपको काफी सारे कॉलेजेस है COMEDK के अंदर, और उन कॉलेजेस में काफी सारी ब्रांचेस हैं। उन सभी कॉलेजेस में आपको अपनी रैंक के हिसाब से बेस्ट से बेस्ट चॉइस फिलिंग आपको करना पड़ेगा, क्योंकि हर बच्चे की रैंक अलग है तो उसके हिसाब से चॉइस फिलिंग होगी। हर कॉलेज की ब्रांच को आपको लगाना पड़ेगा, किसी कॉलेज के कैंपस के ऊपर, फिर उसके दूसरा, इस तरीके से आपको करना पड़ेगा। अगर आपने इसमें एक भी गलती कर दी, भले ही आपको एक अच्छे कॉलेज में अच्छी ब्रांच मिल सकती थी, बट आपको चॉइस फिलिंग अच्छे ना होने की वजह से आपको नहीं मिल पाया। क्योंकि हमारे पास तो फाइव टू सिक्स ईयर का एक्सपीरियंस है, हम जानते हैं कि किस बच्चे की रैंक कैसी है, उसको कैसे फिल कराना है कि उसकी रैंक पे बच्चों को बेस्ट मिल जाए। अगर आपको चाहिए कि बेस्ट से बेस्ट चॉइस फिलिंग अगर आपकी हो जाए, आपकी रैंक पे बेस्ट मिल जाए, you can join our counselling support. Already काफी सारे बच्चे ज्वाइन हो चुके हैं, मैं आपको फीचर्स बता देता हूं।
फीचर्स की बात करें तो सबसे पहली चीज, जैसे आप लोग ज्वाइन करते हो, ज्वाइन करते ही आपको एक कॉल आ जाता है। कॉल आने के बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर करके आपको एक व्हाट्सएप ग्रुप में भी ऐड कर दिया जाता है। ऐड होने के बाद वहां पे आपको सारी चीजें पता चलती रहेंगी। साथ ही साथ जिस कॉलेज में जाओगे वहां के आपको फ्रेंड्स के कॉन्टैक्ट नंबर भी शेयर हो जाएंगे। इसके बाद जाकर के आपको एक पर्सनल मेंटर भी अलॉट किया जाता है। अभी से लेकर के जब तक पूरी काउंसलिंग चलेगी तब तक आप अपने पर्सनल मेंटर से जो भी डाउट्स आएगा सारा कुछ आप लोग पूछ सकते हो। तो ये फैसिलिटी भी हम लोग प्रोवाइड करते हैं। इसके बाद आता है the most important cheese, that is your choice filling. तो आपकी जो चॉइस फिलिंग वो पर्सनलाइज चॉइस फिलिंग आपके मेंटर कराने वाले हैं, ठीक है। आपके मेंटर्स आपसे कॉल पे बात करके पर्सनलाइज चॉइस फिलिंग कराएंगे, जो कि आपको कोई प्रोवाइड नहीं कर रहा होगा। ये चीज हम देते हैं। इसके अलावा डॉक्यूमेंट्स के रिलेटेड, स्कॉलरशिप के रिलेटेड हर एक चीज आपको मिल रही होगी, सब कुछ क्लियर हो रहा होगा। इसके लिए आप पूछोगे कि चार्ज कितना है, काफी कम Fees है बच्चों। अभी के लिए इसकी Fees ओनली वन ट्रिपल नाइन ले रहे हैं फॉर the first fifty student. जैसे ही पचास बच्चे बच्चों पूरे हो जाएंगे, हो सकता है ये वीडियो होने के बाद या एक दो दिन के अंदर ही पचास बच्चे पूरे हो जाए, उसके बाद इसकी Fees बढ़ जाएगी। मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ कितनी Fees बढ़ जाती है। वीआईटी का हमने वन ट्रिपल नाइन से शुरू किया था, उसकी Fees लास्ट में थ्री ट्रिपल नाइन खत्म हुई, बच्चों ने चार चार हजार में काउंसलिंग खरीदी, ठीक है। इसलिए जाकर के अभी ज्वाइन कर लेना, जिससे कि आपको बेस्ट से बेस्ट चीज मिल जाए। बच्चों आप बाद में रिग्रेट करोगे कि यहाँ तो मैंने दस बारह लाख Fees लगा दी जिस कॉलेज में जा रहा हूँ, यहाँ मैंने दो हजार रुपये काउंसलिंग नहीं करवाई, इस वजह से मुझे बढ़िया नहीं मिल पाया। बाद में रिग्रेट हो, कॉलेज में जाओगे वहाँ के फ्रेंड्स बोलेंगे तू तो बढ़िया मिल सकता था, यहाँ क्या कर रहा है। ये सब चीजें आती हैं। अगर आपको ये सब चीजें नहीं चाहिए, बेस्ट से बेस्ट चाहिए, जल्दी से जाकर के लिंक डिस्क्रिप्शन से ज्वाइन कर लो। अब बढ़े आगे बच्चों तो आ जाता है कट ऑफ। तो कट ऑफ में यहाँ पे computer science and engineering branch हो गई, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग हो गई, और कॉलेज में एंट्री करने के लिए last branch that is the civil engineering branch हो गई। तो यहाँ पे कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग तो आपको 400 रैंक तक ही मिल पाएगा, 406। इसी branch electronics and communication engineering 1333 rank तक मिल पाएगा, एंड सिविल इंजीनियरिंग आपको 17,203 रैंक तक ही मिल पाएगा। तो देखो 17,000 तक नंबर वन कॉलेज में एडमिशन मिल जा रहा है, भले ही सिविल ब्रांच मिलती है वहां भी 5-6 लाख का प्लेसमेंट आपको लग जाएगा। बाकी Fees की बात कर ले तो यहाँ पे इंस्टीट्यूट Fees आपकी जो बस कॉलेज कॉलेज Fees रहेगी that is लगभग साढ़े आठ लाख का खर्चा, eight point five, eight point six lakh के अप्रोक्सीमेटली आपका खर्च बैठने वाला होगा। बाकी आप लोग हॉस्टल्स लोगे तो लगभग फोर लाख थर्टी थाउजेंड के आसपास आपका हॉस्टल का भी खर्चा है, फोर लाख के अप्रोक्सीमेटली। टोटल खर्च बताऊं तो लगभग थर्टीन लाख का आपका पूरा टोटल खर्चा बैठेगा, including your hostels and college, दोनों मिलाकर के इतनी Fees आपकी लगने वाली। बाकी KCET के थ्रू होता है तो काफी कम Fees लगती है, बट COMEDK के थ्रू थोड़ी ज्यादा Fees लग जाती है। I hope so कि बच्चे आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। फिर भी कुछ डाउट बच रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में पूछो, और हाँ ध्यान से काउंसलिंग सपोर्ट में एनरोल कर लेना। सो बस यार, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।